नमस्कार साथियों, केपी दर्शन में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश राज्य के उज्जैन नगर में स्थित महाकालेश्वर मंदिर के बारे में। इस मंदिर के बारे में तो बहुत सारे लोग जानते हैं, पर इनके रहस्यों को बहुत कम ही लोग जानते हैं। आपको बता दें कि मंदिर भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक माना गया है। आज हम महाकालेश्वर मंदिर के दस रहस्यों के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो भी आपके पास आसानी से पहुंच जाए। तो महाकालेश्वर मंदिर से संबंधित दस रहस्यों में से पहला रहस्य के बारे में जानते हैं। पहला रहस्य है महाकाल नाम का रहस्य। महाकाल का संबंध केवल मृत्यु से है, परंतु यह पूरा सच नहीं। काल के दो अर्थ होते हैं, एक समय और दूसरा मृत्यु काल को महाकाल भी कहा जाता है, क्योंकि प्राचीन समय में यहीं से पूर्ण विश्व का मानक समय निर्धारित होता था, इसलिए इस ज्योतिर्लिंग का नाम महाकालेश्वर नाम रखा गया। दूसरा कारण भी काल से ही जुड़ा है। दरअसल महाकाल का शिवलिंग तब प्रकट हुआ जब महादेव को एक राक्षस दूषण का अंत करना था। भगवान शिव उस राक्षस का काल बनकर आए। उसी दिन के बाद अवंती नगरी उज्जैन के नाम से जाना जाता है। वहां के वासियों के आग्रह पर महाकाल वहां उपस्थित हो गए और वहीं विराजमान हो गए। यह समय नकाल के अंत तक रहेंगे, इसलिए इन्हें महाकाल कहा जाता है। महाकाल से संबंधित दूसरा रहस्य, क्यों यहाँ रात नहीं बिताता कोई राज्य मंत्री? उज्जैन का एक ही राजा है और वह है महाकाल बाबा भोलेनाथ। विक्रमादित्य के शासन के बाद यहाँ कोई भी राजा रात में नहीं रुक सकता। जिसने भी यह दुस्साहस किया वह संकटों से घिरकर मारा गया। पौराणिक कथा और सिंहासन बत्तीसी की कथा के अनुसार राजा भोज के काल से ही यहाँ कोई राजा रात में नहीं रुकता। वर्तमान में भी कोई राजा या मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री यहाँ रात में नहीं रुकते। इससे जुड़े कई उदाहरण भी प्रसिद्ध हैं, जिसके बारे में आपको जानकर आश्चर्य होगा। एक बार देश के चौथे प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई जब मंदिर के दर्शन करने के बाद रात में यहाँ रुक गए थे तो उनकी सरकार अगले ही दिन गिर गई थी। ऐसे ही कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा भी उज्जैन में रुके थे। उन्हें कुछ ही दिनों के अंदर अपना इस्तीफा देना पड़ा था। कुछ लोग मानते हैं तो कुछ लोगों के मुताबिक महाकाल भगवान शहर के राजा हैं और उनके अलावा यहाँ रात में कोई और राजा नहीं रुक सकता।
तीसरा रहस्य महाकाल की भस्म आरती से संबंधित। जितना प्राचीन भगवान महाकाल का मंदिर है, उतना ही रहस्यमय यहाँ होने वाली भस्म आरती है। प्राचीन काल में राजा चंद्र सिंह शिव के बहुत बड़े उपासक माने जाते थे। जब राजा रिपुदमन ने उज्जैन पर आक्रमण किया और राक्षस दूषण के जरिए वहां की प्रजा को प्रताड़ित किया, तब राजा ने मदद के लिए भगवान शिव से गुहार लगाई। गुहार सुनकर भगवान शिव स्वयं प्रकट हुए और दूषण राक्षस का अंत किए। इतना ही नहीं, भगवान शिव ने भूषण की राख से अपना श्रृंगार किया और वह हमेशा के लिए यहाँ बस गए। तो इस तरह से भगवान भोलेनाथ की यहाँ हमेशा भस्म आरती की जाती है। चौथा रहस्य, चिता भस्म से की जाती है आरती। यहाँ पर भगवान शिव के शिवलिंग पर ताजी चिता की भस्म से आरती की जाती थी और इसी से उनका श्रृंगार भी होता था। एक पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में प्रतिदिन एक मुर्दे के राख से भस्म आरती की जाती थी, परंतु एक बार उज्जैन के शमशान में कोई भी शव नहीं मिलने के कारण उस समय के पुजारी ने अपने ही पुत्र की बलि देकर उसकी चिता से राख बनाई और उस राख से भगवान महाकालेश्वर की आरती की। भगवान महाकालेश्वर उसकी भक्ति से प्रसन्न हो गए और उसके पुत्र को जीवन दान दे दी। साथ ही उन्होंने कहा कि आज से उसकी आरती कपिला गाय के गोबर के कंडे अमलतास मिलाकर तैयार किए जाए और उसी से मेरी आरती की जाए। महाकालेश्वर मंदिर का पांचवा रहस्य श्री नागचंद्रेश्वर मंदिर से संबंधित है। राजसमंद श्रीनाथ चंदेश्वर मंदिर महाकालेश्वर मंदिर के बारे में तो आप सभी जानते ही होंगे, लेकिन आप में से शायद ही कोई ऐसा होगा जो श्रीनाथ चंद्रेश्वर मंदिर को जानता होगा। वर्तमान में जो महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग है वह तीन खंडों में विभाजित है। निचले खंड में महाकालेश्वर, मध्य खंड में ओंकारेश्वर तथा उपखंड में श्री नागचंद्रेश्वर मंदिर है। छठा रहस्य स्वयंभू ज्योतिर्लिंग से संबंधित है। बारह ज्योतिर्लिंगों में से महाकाल ही एकमात्र सर्वोत्तम शिवलिंग है, अर्थात आकाश में तारक शिवलिंग, पाताल में हाटकेश्वर शिवलिंग और पृथ्वी पर महाकालेश्वर शिवलिंग ही मान्य शिवलिंग है। मान्यता है कि महाकाल मंदिर में शिवलिंग स्वयंभू है। विश्व भर में काल गणना की नगरी कहे जाने वाले उज्जैन में मान्यता है कि भगवान महाकाल ही ही समय को लगातार चलाते हैं और काल भैरव काल का नाश करते हैं। सातवां रहस्य, यहाँ का शिवलिंग दक्षिण मुखी है। दक्षिण मुखी शिवलिंग इस पूरे संसार के सभी शिव मंदिरों में स्थापित शिवलिंग और अन्य ज्योतिर्लिंग की जलधारी उत्तर दिशा की ओर है, किंतु महाकालेश्वर ही एक ऐसा ज्योतिर्लिंग है जिसकी जलधारी दक्षिण दिशा की ओर है, इसलिए इन्हें दक्षिण मुखी महाकाल के नाम से जाना जाता है। आठवां रहस्य, मंदिर जहां भगवान को पिलाई जाती है मदिरा। महाकाल मंदिर से जुड़ी है जहां भैरव बाबा का मंदिर स्थित है। दुनिया का एकमात्र ऐसा मंदिर है जहां पूरी दुनिया में मंदिरों के आसपास से शराब की दुकानें हटा दी जाती है। वहीं दूसरी ओर महाकाल के मंदिर परिसर से लेकर इसके रास्ते में बहुत सारी शराब की दुकानें लगाई गई है। यहाँ प्रसाद बेचने वाले भी शराब अपने पास रखते हैं। यहाँ तक यह कोई नहीं जानता कि भगवान को शराब पिलाने का रिवाज कब से है और आखिर इतनी मदिरा पीते हैं तो जाती कहाँ है। नौवां रहस्य जूना महाकाल से संबंधित है। शिवलिंग को नष्ट करने की कोशिश कई बार विदेशियों द्वारा की गई, जिसके कारण पुजारियों ने उसे एक बार छुपा दिया और इसकी जगह दूसरा शिवलिंग रखकर उसकी पूजा करने लगे। बाद में उन्होंने उस शिवलिंग को वहीं महाकाल के प्रांगण में अन्य जगह स्थापित कर दिया, जिसे आज जूना महाकाल कहा जाता है। हालांकि कुछ लोगों के अनुसार असली शिवलिंग को छेड़छाड़ होने से बचाने के लिए ऐसा किया गया। मंदिर से संबंधित दसवां रहस्य एक रहस्यमयी भक्त से संबंधित है। वैसे तो मंदिरों में रोजाना चमत्कार होते हैं, लेकिन सभी चमत्कार आम लोगों तक नहीं पहुंच पाते। ऐसा ही एक दुर्लभ चमत्कार महाकाल मंदिर के गर्भगृह में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया और किसी सदस्य ने इस चमत्कार को सार्वजनिक कर दिया। इसलिए इस तस्वीर को सावन महाशिवरात्रि में बाबा महाकाल बेलपत्र से ढक दिया जाता है और उसके बाद यहाँ भक्तों का आना मना हो जाता है। वहाँ रात में एक अदृश्य शक्ति मौजूद रहती है जो महाकाल की पूजा करती है। इसका अभी तक कोई उत्तर नहीं जान सका, परंतु साधुओं का मानना है कि यह घटना सत्य है। तो साथियों, आज हमने महाकालेश्वर भगवान के बारे में जानकारी दी। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो हमारे कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ अवश्य लिखें।